हेलो, वल्कम टो वी बैंकर दिसन जी, स्वागत दोस्तों माय साम वी बैंकर में, स्वागत इस वीडियो में, दोस्तों इस वीडियो हम लोग सीखेंगे बेसिक से इंगलिस, जी हाँ दोस्तों सीखेंगे बेसिक से इंगलिस, दोस्तों जो वाक के अपने पोस्टर में पढ़ प्रेस कीजिए ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन on time मिल जाए, समय पर मिल जाए, सबसे पहले मिल जाए और आप हमें किसी भी social media platform पर follow कर सकते हैं, वीडियो को like जरू कीजिए, must like the video because video is top class A1 धासू, as always हमें इसा की तरह तो चली सुरू करते हैं, लेते हैं पहला वाक्य पहला वाक्य है, समझने की कोसिस करो, try to understand, समझने की कोसिस करो, try to understand, अगली वाक्य है, मुझे गुसा मत दिलाओ, do not make me angry, do not make me angry, अगली वाक्य है बकवास बात मत करो do not talk nonsense दोस्तों, यहाँ पर don't भी बोल सकते हैं do not भी बोल सकते हैं, एक ही बात है और nonsense का मतलब बकवास या बेहूदगी, clear है अगली वाक्य लेते हैं, अपने दिमाग का इस्तिमाल करो अपने दिमाग का इस्तिमाल करो अपने भेजे का इस्तिमाल करो अपने खोपड़ी का इस्तमाल करो Use your brain Use your brain Use your head भी बोल सकते हैं यहाँ पे लेते हैं अगला वाक के अगला वाक के हैं बहाने मत बनाओ Do not make excuses Do not make excuses लेते हैं अगला वाक के मुझे घर छोड़ दो या मुझे घर पहुचा दो Drop me home Drop me home लेते हैं अगला वाक के अगला वाक के हैं मुझे नीद आ रही है I am getting sleepy मुझे नीद आ रही है I am getting sleepy चलिए लेते हैं अगला वाक That is मुझे नहीं पता या मुझे नहीं मालूम एक ही बात है अंग्रे जी होगी I don't know I do not know एक ही बात है चले ले लेते हैं दूसी वाक के that is उसी गाली मत दो do not abuse him लड़की हुई तो do not abuse her clear है लेते हैं अगला वाक के that is मुझे नहाने दो let me take bath यहाँ पे let me bath भी बोल सकते हैं चलेगा लेकिन होता क्या है कि जब भी हम लोग बात हो गया breakfast हो गया lunch हो गया dinner हो गया या कोई भी पीने की चीज हो गया जैसे tea हो गई coffee हो गई इन सब के साथ हम लोग take का परियोग करते हैं वो grammatically correct होता है यहाँ पे बात को sour भी बोलते हैं ना तो बात को sour कैसे use कर सकते हैं देखिए let me take sour let me take actually get sour को क्या बोलते हैं sour next day is kall into tomorrow अगली वाकिया है आपको कैसे मालूम आपको कैसे पता इसकी दो पहलू है इसके दो पाट है that is की आपको कैसे मालूम या present में भी बोल सकते हो या past के refer में भी बोल सकते हो अगर आप कहना चाहते हो की आपको कैसे पता है तो हाव do you know? और अगर हम लोग पूछे हैं कि आपको कैसे पता, तो how did you know हो जाएगा? आर यह समाझ में सिर्फ do के जगह पे did कर देना है अगर आपका मतलब past हो, clear है? लेते हैं अगला sentence that is कैसा चल रहा है? how is it going? how is it going? लेते हैं अगले वाक क्या कर रहे थे अब तक? what have you been up to? what have you been up to? अगली वाक का है क्या चल रहा है? what's going on? क्या चल रहा है? what's going on? लेते हैं अगला वाक and that is तुम कहां थे? where were you? where were you? अगली वाक का मान Grow लेते हैं क्या मैंने आपको सही समझा wow Easy सही समझा, did I get you right, did I get you right, next is, इसे दिल पर मत लो, do not take it to the heart, do not take it to heart, एक ही बात है, इसे दिल पर मत लो, next is, मुझे बेवकूफ मत बनाओ, मुझे बेवकूफ मत बनाओ, do not make me fool, दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ यहां तक भी बोलेंगे तो चलेगा, do not make me fool, और, do not make me fool out of me, do not make me fool out of me, अगली वाक्य है, यात्रा कैसी थी, पूछते हैं न हम लोग, जब भी कोई कहीं से जर्णी करके आते हैं, ट्रावलिंग करके आते हैं, पूछते हैं तो कैसी रही जर्णी, अगली वाक्य है, आप कैसे हैं या आप कैसे हो, how are you, next is, क्या तुम फेर आओगे, will you come again, अगली वाक्य है, मैं परिसानी में हूँ, मैं दिक्कत में हूँ, मैं मुश्किल में हूँ, I am in trouble, next is, मैं सहर से बाहर था, I was out of town, इसी को हम लोग कह सकते हैं, I was out of station, I was out of station, ठीक है, आप कुछ लोग कहें सर स्टेशन कैसे होगा, स्टेशन मतलब railway स्टेशन ही नहीं होता है, स्टेशन का मतलब लोकालिटी, आप जिस लोकालिटी में रहते हो, आप उस लोकालिटी से बाहर थे, that is why I was out of station, I was out of town, अगली वाक्य है, मेरे पास एक कार है, I have a car, मेरे पास एक कार है, I have a car, हो सकता है, यहाँ पर आपके पास एक बाइक हो, I have a bike, I have a bike, जो भी चीज आप बोलना चाहते हो, वहाँ पर आप उसको बोल डालना है, अगली वाक्य है, उसका स्वास्त ठीक नहीं है, उसका हेल्थ ठीक नहीं है, इसके दो पहलू होंगे, he is unwell या he is not well, he is unwell या he is not well, okay, next is फिर आना, do come again, फिर आना, do come again, next is वह बहुत बातुनी है, वह बहुत बोलता है, he, वह लड़का भी हो सकते है, लड़की भी हो सकते है, लड़की हुई तो see, लड़का हुआ तो he, he is very talkative, talkative का मतलब बात तुनी, अगली वाक्य है, कृप्या बैठ जाए, कृप्या बैठ जाए, एक ही बात है, अंग्रे जी होगी, please be seated, next is, कृप्या थोड़ी देर रुक please stay a little longer, next is, जुबान संभाल के, mind your language, जुबान संभाल के, mind your language, next is, भगवान पर भरोसा रखें, खुदा पर भरोसा रखें, जीजस पर भरोसा रखें, या कोई भी भगवान जिसको आप प्रेस करते हैं, have faith in God, अंग्रे जी होगी, have faith in God, because God is one, okay, next is, बोलने से पहले सोचो, think before you speak, बोलने से पहले सोचो, think before you speak, next is, इससे कोई फरक नहीं पढ़ता, अंग्रे जी होगी, it does not matter, it does not matter, next is, आपको परेसान करने के लिए माफी चाता हूँ, sorry to bother you, ध्यान रखें, यहाँ पे brother नहीं है, b-r-o-t-h-e-r, यह bother है, sorry to bother you, next is, इससे कोई फरक नहीं पढ़ता, it does not matter, okay, next is, यह आपकी दैलू भावना है, कभी-कभी होता है न, कोई आता है तो कहता है न, oh my god, मतलब बहुत अच्छा आप काम करती है, it's a very kind of you, so kind of you, okay, next is, बहुत समय से मिले नहीं, long time, no see, बहुत दिनों से दिखे नहीं, बहुत दिन से मिले नहीं, इदिका चान्द हो गए हो, तो अंगरे जी होगी, long time, no see, क्या चल रहा है, what's going on, क्या चल रहा है, what's going on, अगली वाक्या है, मेरे साथ पंगे मतलो, do not mess with me, do not mess with me, है न, यहाँ पर आपको क्या करना है, mess का use करना है, M-E-W-L-S, अगली है, मुझे बेवकूफ मत बनाओ, do not make me fool out of me, do not make me fool out of me, next is, यह नहीं हो सकता, this is not possible, this cannot be happening भी हो सकता है, यह एक standard English है, standard spoken English में कुछ-कुछ चीज़ें जो है, आप घूमा के बात करते हैं, है न, this cannot be happening, this is not possible भी बोलेंगे तो चलेगा, next is, यह एक दिमागी बात नहीं है, कभी कभी होता है न, कोई बिना सरपैर की बात करता है, तो ह अंगरी जी होगी, this is a no-brainer, this is a no-brainer, next is, कोई बात नहीं, never mind, कोई बात नहीं, never mind, next is, अपनी कार धीरे चलाओ, drive your car slowly, अपनी कार धीरे चलाओ, drive your car slowly, next is, मुझे अपनी पूरी कोशिस करनी होगी, कभी कभी हम लोग कहता है न, तो पूरा जान लगा दूंगा, मैं कोशिस करूंगा, बिल्कुल से, I will try my best, यहाँ पर I will try my level best भी अप कह सकते हो, यहाँ पर I will try my level best भी कह सकते हो, अगली है, यह अच्छी खबर है, यह अच्छी खबर है, that's a good news, अब कहें सर, यह अच्छी खबर है, this is a good news भी तो होगा, नहीं, कभी-कभी हम लोग जब news सामने से आ आराम से रहो, आराम से रहो, make yourself comfortable, कभी-कभी हमारे घर में कोई guest आते हैं नहीं, कहते हैं, अपना है यह समझो इसको, तो make yourself comfortable, next is, अपने काम से काम रखो, mind your own business, mind your own business, मुझे अकेला छोड़ दो, leave me alone, leave me alone, next is, मुझे देखने दो, let me see, मुझे देखने दो, let me see, तो दो दो आम बोलचाल में बोलते हैं, और यह series continue रहेगा, दोस्तों हम लोग अपने चैनल पर बहुत सारी series कर रहे हैं, complete assertence का एक पूरा series है, हरतरा के वाके, WH का पूरा series चल रहा है, जिसमें daily life word का एक series चल रहा है, फिर हरतरा के mixed sentence हैं, जो हम लोग use करते हैं, एक mixed जो पूरा content है, share कीजिए videos को, ताकि अपने साथ साथ आप दूसरों को भी educate कर सको, thank you so much for watching, be with be bank, empowering life to knowledge, all the best, happy learning.